हेलो मेरे viewers, welcome to Drija's cakes and cooking classes. आज हम बनाने जा रहे हैं डिफरेंट फ्लेवर वाली दही, जिसे हम फ्लेवर्ड योगर्ट भी बोल सकते हैं। इसमें हमने चार टाइप्स के डिफरेंट फ्लेवर की दही बनाई है। एक है पाइनएप्पल, ब्लूबेरी, कीवी और स्ट्रॉबेरी। ऐसे चार फ्लेवर वाली कर्ड हमने बनाई है। ये है सबसे पहले स्ट्रॉबेरी फ्लेवर, एकदम यमी लगती है और जो फ्रेश वाली जो स्ट्रॉबेरी है वो यूज़ करके हमने ये फ्लेवर्ड दही बनाई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। सबसे पहले मैंने एक चलनी में हमें जो हमारा कर्ड है, कर्ड को ले लेना है ताकि कर्ड में का जो एक्सेस वाटर है वो ड्रेन हो जाए। हमें बिल्कुल भी हंग कर्ड चाहिए। अगर आप as it is curd use करते हो तो वो थोड़ी पतली रहेगी, बट हंग कर्ड की टेस्ट भी अच्छी आती है। सो ये प्रोसेस आपको हर फ्लेवर्ड कर्ड को करनी है। आप देख सकते हो चलनी में से जो एक्सेस वाटर है वो ड्रेन हो रहा है। ऐसे ही कर्ड को चलनी में पाँच से दस मिनट तक छोड़ दीजिए, जो एक्सेस वाटर है वो पूरा निकल जाएगा। अब यहाँ पर मैंने दो स्ट्रॉबेरीज़ को रफली चॉप कर लिया है और एक बॉल में लेके हमें उसे मैशर के सहायता से अच्छे से मैश कर लेना है ताकि उसका जो स्वाद है वो पूरा कर्ड में आ जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं मैश कर रही हूँ मैशर की सहायता से। मैश करने से हमें एक्सेस इसेंस वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं होगी, ये रियल स्ट्रॉबेरी का फ्लेवर उसमें आएगा। तो यहाँ पे जो स्ट्रॉबेरीज ली थी वो पूरी मैश कर ली है। इसमें अब हम ऐड करेंगे हंग कर्ड। आप देख सकते हो कितनी गाढ़ी है ये। तो यहाँ पे मैंने कर्ड ले ली, अच्छे से इसे कर लेते हैं मिक्स। अगर आपको चाहिए तो इसमें आप हल्का सा पिंक कलर भी ऐड कर सकते हो और इसेंस भी चाहिए तो ऐड कर सकते हो। यहाँ पे मैं दो टेबलस्पून हनी ऐड कर रही हूँ। शुगर नहीं ऐड करेंगे, थोड़ा हेल्दी वाला कर्ड हम यहाँ पे बना रहे हैं। तो दो टेबलस्पून हनी ऐड करके फिर से उसे कर लेते हैं अच्छे से मिक्स। जो हनी है, हनी की क्वांटिटी आप वेरी कर सकते हो, कितनी खट्टी है ये दही उस पे ये वेरी होगी। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से चॉप किए हुए स्ट्रॉबेरीज भी ऐड कर लिए ताकि जब भी हम ये दही खाएंगे तो एकदम मस्त ऐसे स्ट्रॉबेरी के पीसेस भी उसमें आएंगे।
तो यहाँ पे हमारी Strawberry Flavour वाली दही बिल्कुल भी रेडी है। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिए चैनल को। इसे मैं अब एक बॉल में निकाल रही हूँ। और जब भी आप सर्व करते हो तो सर्व करते टाइम ऊपर से एकदम बारीक चॉप की हुई स्ट्रॉबेरी भी आप अगर ऐड करोगे तो वो दिखने में भी और स्वाद में भी बहुत टेस्टी रहेगी। तो यहाँ पे हमारी Strawberry Flavour वाली कर्ड बिल्कुल भी रेडी है। ज़रूर ट्राई करिए रेसिपी को, बच्चों को बहुत पसंद आने वाली रेसिपी है ये। अब करते हैं सेकंड वाली जो कि है Pineapple Flavoured. Pineapple Flavoured वाली कर्ड यहाँ पे हम बनाने जा रहे हैं। मोस्टली हर एक के घर में क्रश जो रहते हैं वो क्रश तो अवेलेबल होते हैं। केक के सिवा भी कुछ यूज़ कर सकते हैं वो क्रश का। तो चलिए देखते हैं क्या यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने हाफ कप हंग कर्ड ली है और उसमें मैं ऐड करने वाली हूँ पाइनएप्पल का क्रश। ये 2 टेबलस्पून Pineapple Crush मैंने ऐड किया है। इसकी क्वांटिटी आप आपके स्वादानुसार बिल्कुल भी वेरी कर सकते हो। हल्का सा मैंने Orange Food Colour इसमें ऐड किया है, ये भी टोटली ऑप्शनल है। और 2 टेबलस्पून शक्कर हमें इसमें ऐड करनी है और कर लेते हैं इसे भी अच्छे से मिक्स। यहाँ पे हमारी रेडी है Pineapple Flavour वाली कर्ड, बहुत यम्मी लगती है ये भी। तो नेक्स्ट है हमारी Blueberry Flavour. ये ब्लूबेरी वाली भी हम बिल्कुल भी जो क्रश है क्रश से ही बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने हाफ कप हंग कर्ड ली है, उसमें ऐड करेंगे 2 tablespoon of blueberry crush. जो भी क्रश आपके घर पे अवेलेबल है आप बिल्कुल कौन से भी फ्लेवर की कर्ड बना सकते हो। और ऐड करते हैं उस पर शक्कर, 2 टेबलस्पून ऑफ शक्कर। जो क्वांटिटी है ये वेरी हो सकती है जितनी आपकी कर्ड खट्टी है उसके ऊपर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे बिल्कुल भी रेडी है हमारी ब्लूबेरी वाली दही। अब चलिए स्टार्ट करते हैं लास्ट वाली जो कि है Kiwi Flavour. बहुत टेम्पटिंग है ये रेसिपी, ज़रूर ट्राई करिए ये कर्ड को। उसके लिए मैंने सबसे पहले हाफ कप हंग कर्ड एक बाउल में ली है और 2 टू 3 ड्रॉप्स मैंने ग्रीन फूड कलर के ऐड कर किए हैं। और कीवी एसेंस ऐड करेंगे 2 ड्रॉप्स।
और उसके बाद ऐड करना है शक्कर दो टेबलस्पून। उसे भी कर लेते हैं अच्छे से मिक्स। और यहाँ पर हमारी कीवी फ्लेवर्ड वाली दही बिल्कुल भी रेडी है। आप देख सकते हो कीवी फ्लेवर्ड। सो ऐसे हमने यहाँ पे डिफरेंट चार टाइप्स के दही बनाई है आज। Thank you for watching.